तो आज की विडियो में आपको बताने वाला हों कि आपके किसी भी प्रदैक्त नेकगैंट से,zensश्राइब, सपीकर से इयरबोद्त या एक किसी भी प्रदैक्ट को कैसे रीप्लेज कर सकते हैं कैसे वरायनती के लिए क्लेब कर सकते हैं तो जानने के लिए आज किस वीडियो को एंद्र की लाइक कर दिजागा शेयर अबने कि Juliet Lisa कर शोच को शीखてके शिर कर लाइकन करता हैं Jaak आप आपने घर से या पर आपके दीवाई से आप वरांथी डॉम कर सकते हैं जो के बोतका एक ओफिचियल वप साइट होता है वरांथी क्लेम करने के लिए के लिए आप अपने फोन में या फिर किसी भी डिवाइज में ब्राउजर को ओपन कर लेंगे और यहां से आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है support.put इतना टाइप करते ही आपका जो कि इसका official website आपका सो कर देगा अगर आपके फोन में या फिर आपके डिवाइज में सो नहीं करता है तो आप यहां से देख लेंगे जो कि यहां से मैंने टाइप किया हुआ है आप इसको same to same आपके डिवाइज में आपके सर्च बार में आप टाइप कर लेंगे and search कर लेंगे and search करते ही जो कि यह बोद का official website आपका open हो जागा तो यहां से आप देख सकते हैं जो कि middle में आपका एक register और complaint का option मिल जाता है तो यहां से आप देखेंगे तो इसके नीचे में यहां से लिखा हुआ है expected warranty complaint resolution time is 12 to 24 business days तो आप जो warranty claim करेंगे तो आपका जो कि product होगा वो 12 से 24 दिन के अंदर में replace होगा 12 से 24 दिन तक 24 दिन तक last आपका लग सकता है बद 12 से 24 दिन के अंदर में आपका product जो कि replace होके आपका आ जाएगा तो यहां से आपको क्या करना है register और complaint पर प्रेस कर लेना है अधिया प्रेस करने की बाद आपका जो की सबसे पहले हैं से आपको product group का option आजागा तो आप इस पर प्रेस कर लेंगे यहां से आप अपने product के group को select कर लेंगे जैसे कि अगर आपका Bluetooth earphones से या फिर headphone है तो आप Bluetooth earphones slash headphones से से अठीक लेंगे sound bar, particle speakers, Alexa speakers, and gaming accessories, तो आपका जिस के तेगरी का आपका प्रोदक्त होगा, जिस गृूप का आपका प्रोदक्त होगा, तो आप उस गृूप को यहां से select कर लेंगे, and select करने के बाद यहां से आप product प्रेस कर लेंगे, तो यहां से आप अपने product के model को type कर लेंगे, एंड टाइप करते ही यहां से जो कि आपका प्रोडक्ट का मोडल सो कर देगा तो आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे एंड सेलेक्ट करने के बाद यहां से आपको जो कि है आपके पोस्तल कोड को दे देना यहां से आपके पीन कोड को आप टाइप कर देंगे अपने जिस नेम से बिलिंग कराया होगा आप उसे नेम को यहां से टाइप करने के बाद यहां से आपको आपके इमेल एडरेस को आप यहां से दे देंगे उसे क्या फायदा होगा कि अगर आपका जो कोई भी status में update होगा आपके warranty claim करने के बाद अगर status में कोई भी update होगा तो आपको जो किया mail पर उसका notification मिल जाएगा यहां से आप अपने active mobile number को यहां से add कर देंगे जिसे कि उसका worker आएगा बोट का worker आएगा आपसे product को pick up करने के लिए तो आपसे contact करेगा इसी number के through यहां से आप उसके नीचे यहां से आप shipping and pick up address आप यहां से add कर देंगे आपका जो भी address होगा आप उसको यहां से add कर देंगे यहां से आप असपास के highlight landmark को देंगे जैसे कि कोई school college या फिर mall या फिर कोई चौक तो यहां से आप उसको add कर देंगे यहां से आप अपने state को select कर लेंगे यहां से आप अपने city को select कर लेंगे यहां से आप अपने आपका जो भी इसूगा आपके प्रडक्त में जो भी problem होगा तो आप उसको यहां से select कर लेंगे जैसे कि माइक इसू, button इसू, Bluetooth connectivity इसू या फिर power on failure इसू तो आपका जो भी प्रडक्त आपके प्रडक्त का जो भी इसू होगा जो भी problem होगा आप उसको select कर लेंगे अगर आपका एज्जेक्ट प्रडक्त नहीं है तो आप उससे related दे उसके एप्रोक्त से जो भी आपका problem होगा आप उसको भी यहां से select कर सकते हैं and select करने के बाद यहां से आपका जो कि यह purchase platform का option आ जाता है तो आप इस पर प्रेस कर लेंगे यहां फ्रेस करते ही आपने अगर किसी Amazon से Flipkart से छूकर अगर किसी अनादर वेपसाइड से purchase किया है तो आप उस website मेदुत करलेंगे अगर बोद के befписiyle website से परचस किया तो आप यहांसे बोद के website ऑपर अगर किसी online website से नई परचस किया है आपने किसी offline वेस्टे से परचस किया है तो आप यहांसे offline retailers पर प्रेस कर लेंगे और इद अगेन यहांसे आपका जोruckिए problem description जोड़ Respond मिल जाएगा आपने ऐसे का उप्संन चूज फ् scores की हो गाएंगे्यास सब्सक्राय्ट ध्याँर्च यहां से आप ऐसे रहे पॉड़ने। तो आपका बिल्ट पे वह देते लिखा होगा, purchase देते आपके बिल्ट होगा, invoice पे होगा, तो आप उसको यहां से select कर लेंगे, यहां select करने के पाद यहां से आप I agree with पे press करने के पाद आपका यहां से quantity का option मिल जटा है, तो आप अगर एक साथ में अगर दो से ज्यादा अगर तो आप से क्वांटि 공it कुभी बढा सकते हैं इसके बाद क्या करना है यहां से आई एम पर पर प्रेकि प्रेस कर लेजा तो आपका वरायन्ति क्लेम हो जाएगा आपके प्रोड़क्ट कह वरायन्ति सबस्क्राइब करें तो इसी तरह से इतना ही मिलते है मेरे अगले वीडियो के साथ